नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज हम hindi व्याकरण से, मैं और मेरी व्याकरण से ये जो तीसरा पार्ट है जिसका नाम है संधि, इस विषय में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चों, जो संधि है, इस शब्द का अर्थ क्या है? ठीक है, इस शब्द का अर्थ है मेल, यानी कि ज्वाइन करना। तो बच्चों, संधि का अर्थ है जॉइनिंग, यानी कि जोड़ना, मेल। तो चलिए इसकी परिभाषा देखते हैं। परिभाषा यानी कि डेफिनेशन, मतलब, ठीक है, जैसे कि दो ध्वनियों या वर्णों के मेल से जो विकार यानी परिवर्तन उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। तो संधि का अर्थ क्या है बच्चों? दो वर्णों या फिर शब्द या फिर पद, ठीक है, इन से जो विकार उत्पन्न होता है जोड़ने के बाद, तो उसे ही संधि कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि उदाहरण, एग्जाम्पल्स आप देख लो। पुस्तक, ठीक है, पुस्तक एक शब्द है, आलय दूसरा शब्द है। अगर इन दोनों शब्दों को हम मिला दें तो ये क्या बन जाएगा? पुस्तकालय, ठीक है। उसी तरह अगला शब्द है शब्द और है धन ऋषि, यानी कि सप्त ऋषि। उसी तरह तीसरा शब्द है चंद्र धन उदय, यानी कि चंद्रोदय। इसके बाद है सूर्य धन अस्त, सूर्यास्त। सम धन तोष, संतोष, ठीक है। तो ये है संधि, यानी कि दो शब्दों को जोड़ने पर जो तीसरा शब्द बनता है तो वही संधि कहलाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए ये सारे हैं। उसके बाद बच्चों, अब हम देखेंगे संधि के भेद, ठीक है। जो ये मेल है इसके कितने भेद हैं? तो इसके कुल मिलाकर तीन भेद है, और वो कौन-कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ठीक है। तो बच्चों, संधि के भेद कितने हैं? संधि के तीन भेद हैं। कौन-कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ठीक है। तो बच्चों, अब हम देखेंगे जो पहला है स्वर संधि, ठीक है। संधि के जो पहला भेद है वो है स्वर संधि। इसके विषय में देखेंगे स्वरों के मेल, यानी कि स्वर। जैसे यहाँ पे हमें शब्द मिले हैं स्वर, तो इसका मतलब है अ से लेकर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, है कि नहीं? तो ये सारे क्या है? ये सारे स्वर है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे स्वरों का मेल हुआ है, ठीक है।
तो दो स्वरों के मेल से होने वाले परिवर्तन या विकार को स्वर संधि कहते हैं, यानी कि स्वर, ठीक है, दो से दो स्वरों को मिला देने से क्या बनते हैं, जो तीसरा स्वर बनता है, तीसरा जो वर्ण बनता है उसे ही स्वर संधि कहा गया है। और स्वर संधि के भी कुल मिलाकर पांच भेद हैं, जैसे कि दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि, ठीक है। तो बच्चों, मैंने आपको पूछा था, मैंने आपको पिछले कक्षा में पढ़ाया था स्वर और व्यंजन पढ़ाते समय स्वरों की संख्या कितनी है, स्वर कितने हैं, स्वर ग्यारह है, ये मैंने आपको सिखाया था ना। तो बच्चों, ये जो स्वर संधि है, ठीक है, इसमें क्या होता है, इन्हीं इन्हीं वर्णों को जोड़कर, ठीक है, इन्हीं वर्णों को जोड़कर तीसरा वर्ण बनाया जाता है, ठीक है। स्वर यानी कि केवल उसमें स्वर ही होंगे, ना कि व्यंजन। जैसे कि बच्चों, उदाहरण के लिए मैं आपको दिखा दूं, जैसे कि बच्चों अगर हम अ को अ के साथ जोड़ेंगे तो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा आ। आ को अ के साथ जोड़ने से आ, अ को आ के साथ जोड़ने पर आ, और आ को आ के साथ जोड़ने पर आ, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, सबको एक स्वर को दूसरे स्वर के साथ जोड़कर तीसरा स्वर बनाया जाता है, है कि नहीं। तो यही है स्वर संधि, ठीक है। यहाँ देखो बच्चों, छोटी ई को छोटी ई के साथ जोड़ने पर बड़ी ई बनता है, वैसे ही बड़ी ई को छोटी ई के साथ जोड़ने पर बड़ी ई बनता है। तो इस प्रकार आप ये सब देखकर समझिए, ठीक है। छोटी ई को फिर बड़ी ई के साथ जोड़ने पर बड़ी ई, बड़ी ई को बड़ी ई के साथ जोड़ने पर बड़ी ई, उसी तरह छोटी ऊ छोटी ऊ को जोड़ने पर बड़ी ऊ, बड़ी ऊ को छोटी ऊ के साथ जोड़ने पर बड़ी ऊ, छोटी ऊ को बड़ी ऊ के साथ जोड़ने पर बड़ी ऊ, बड़ी ऊ को बड़ी ऊ के साथ जोड़ने पर बड़ी ऊ। इस प्रकार और भी बहुत सारे स्वर वर्ण हैं। टोटल ग्यारह हमारे पास है स्वर वर्ण, है कि नहीं। तो उन्हीं स्वर वर्णों को जोड़ने पर, ठीक है, उन्हीं कोई भी स्वर वर्णों को जोड़कर तीसरा जो वर्ण बनता है वही है स्वर संधि, ठीक है। संधि यानी कि मेल। यहाँ देखो, एक स्वर को दूसरे स्वर पे जोड़ने पर तीसरा वर्ण बना है, यही है संधि यानी कि मेल। तो क्या का मेल हो रहा है, दो स्वर वर्णों का, ठीक है। दो स्वर वर्णों के संधि को स्वर संधि कहा जाता है। तो बच्चों, आ, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। तो बच्चों, आज की कक्षा।